इदर सीरिया में एक बार फिर अमेरिका ने एर स्ट्राइक की है और इस बार अमेरिका की एर स्ट्राइक में IS-IS को तगड़ा नुकसान हुआ है जी हाँ, अमेरिका ने IS-IS में उसामा के नाम से मशूर टॉप कमांडर को मार गिराया उस सामा सीरिया में ISIS का सबसे बड़ा कमांडर था उसके पास ISIS के लिए आतंकियों की भरती करने की जिम्मेदारी भी थी अमेरिका के इस हमले से सीरिया में आतंक की रेड ही तूट गई है शांत पड़े इलाके में अचराना के एक जोरदार धमाका होता है और जब धुए का गुबार चटता है तो पता चलता है कि डारगेट के चीथड़े उड़ चुके हैं ये एर स्ट्राइक अमेरिका की ओड़ से की गई थी और धमाके की जगा थी सीरिया मारा गया आईस आईस का ओसामा सीरिया में अमेरिकी एर स्ट्राइक कई आतंकियों के मारे जाने की खबर अमेरिकी सेना ने दावा किया है कि रविवार को सीरिया में उन्हों ने हवाई हमले में आईस आईस के ओसामा को मार गिराया है यूएस सेंटरल कमांड ने जानकारी देते हुए बताया कि मारे गए आईस आईस के आतंकी की बहचान उसामा जमाल मुहम्मद इबराहिमल जनाबी के रोप में हुई है अमेरिकी सेंटरल कमांड ने सोशल मीडिया एक्स पर पोस्ट शियर करते हुए कहा कि सीरिया में 16 जोन को यूएस सेंटरल कमांड ने सीरिया में हवाई हमला किया जिसमें आईस आईस के एक वरिष्ट अधिकारी उसामा जमाल मुहम्मद इबराहिमल जनाबी की मौत हो गई उसकी मौत से आईस आईस के संसाधन जुटाने और आतंकी हमले करने की शमता कम होगी